समस्कार मित्रो आज की तारीख है 1 जून 2014 संडे ये मेरा वीडियो है ये एक्स्प्लीन करने के लिए मौरिशस रूट की कुछ टेक्निकल डीटेल्स कि एक्जेक्टली कौन सा लौ है कौन सा क्लॉस है जिसके द्वारा मौरिशस की कंपनियों को टैक्स चूट मिलती है और टैक्स इवेशन होता है वो तीन चीज में यहां यह 20-25 मिनिट के वीडियो में एक्स्प्लेइन करूंगा तो मौरिशस रूट का जो ट्रीटी है उसको कहने के लिए कहा जाता है डबल टैक्स एवाइड़न्स एग्रिमेंट पर वो डबल टैक्स एवाइड़न्स नहीं है वो एक्चुली आउटराइट टैक्स इवेशन ट्रीटी बोलना चाहिए है डबल टैक्स एवाइड़न्स के लिए क्या ट्रीटी होती है जैसे अमरीका और कैनेड़ा के बीच है कि अमरीका में इंकम टैक्स रेट 40% है कैनेड़ा में 60% है तो यदि कोई कैनेड़ा का सिटी 60% लिया तो अब अमरीका की सरकार उसके पास कुछ नहीं लेगी क्योंकि already higher of the two उसने apply होता है तो इसमें तो अमरीका को घटा हो गया तो इसमें क्या होता है कि जो दोनों देशों की सरकार है वो साल के end में बैठती है कि कितना टैक्स अमरीका ने कैनेड़ा वालों को दिया कितना टैक्स कैनेड़ा ने अमरीका वालों को दिया कैनेड़ा के लोगों ने अमरीका की सरकार को दिया और फिर जो difference आता है वो आधा-धा distribute कर लेते हैं पर यह Mauritius की treaty है वो यह नहीं कहती कि Mauritius में टैक्स बरा है तो इंडिया में कम बरना है कि Mauritius में यदि 1% टैक्स भी treaty में लिखा है अब कुछ लोग मुझे पूत्ते थे कि कहां लिखा है यह treaty में तो फिर finally हमने google करके देखा अब यह URL तो बहुत लंबी है क्योंकि वो तो URL तो हम जोर पे पूरा income tax मतलब law.government.in है बहुत है इसलिए हमने दो tiny URL बढ़ाई tinyurl.com slash rtrgrp01 rtrgrp right to recall group 01 तो आप यह type करो अपने computer पे tinyurl.com slash rtrgrp01 तो इस पर आपको problem मिल जाएगा और कौन सा कानून गैजेट में छापके हम यह problem solve कर सकते हैं वो चार लाइन है जिसके दवारा यह पूरा maurisius route और SCZ का problem solve हो सकता है वो चार लाइन आपको rtrgrp02 पे मिलेगी तो rtrgrp पे आपको indian maurisius के बीच जो treaty हुई थी वो उसका draft मिलेगा अब वो treaty हुई थी 1982 में तो कुछ लोग देवी इंदे राम्मा का दोश निकालते हैं कि उन्होंने ऐसे treaty बनाई पर उनके time पे एक पैसा भी इधर उधर नहीं हुआ था क्यों क्योंकि उन्होंने treaty बनाने के बाद एक दूसरा कानून लागू कर दिया कि विदेशी कमणी भारत में शेर नहीं खरीच सकती तो मौरिशस की कमणी यदि शेर खरीच के बेचती है तो इसे tax नहीं भरना है लेकिन मौरिशस की कमणी भारत में शेरी नहीं खरी सकती यानि नुकसान कुछ हुआ ही नहीं राजीव गंदी ने भी वोई कानून चालू रखा कि कोई विदेशी कमनी भारत में शेर नहीं खरी सकती 1992 में मनमोल सिंग ने क्योंकि वो अमरीका का एजन्ट था उसने ये कानून बनाया कि अमरिका की कमनी भारत में शेर खरी सकती है और उस समय उसने ये मौरिशेस की treaty cancel नहीं की इसलिए 1992 से घाटा होना शुरू हुआ अब आर्टीकल वो ट्रीटी में आप देखना आर्टीकल 13 और उसके clause 1, 2, 3, 4 वो चारो पढ़ने पढ़ेंगे यह बहुत complicated लिखे हैं जान बुझके और इस पर आप सर्च करो clarification वो आर्टीकल 29 के नीचे clarification है clarification में clause number 3 तो आप tinyurl.com slash rtrgrp01 type करो तो आपको यह article clause 1, 2, 4 में जो clause 4 है उसमें दिखेगा कि यदि कोई मौरिशेस की company share खरीती है यानि share यानि कोई भी और उससे जो capital gains हुआ उस पे 2 में से एक ही जगा उसको tax बरना है तो मौरिशेस में tax rate है 1% जो कि अब बढ़के 3% हुआ तो जाईरे वो company मौरिशेस में भरेगी और इससे भारत की सरकार को 30% tax मिलना था वो अब नहीं मिलेगा तो अब इससे घाटा क्या हुआ प्राइमा फेसी दो घाटे है एक तो tax क्या होता है यदि सरकार ने कहा कि राहूल मेता को tax नहीं भरना उसका मतलब क्या होगा आपको ज़्यादा tax भरना पड़ेगा क्योंकि सरकार को कहीं न कहीं से सेना पुलीस अदालत ये सारा खर्चा तो निकाल नहीं है तो एक आदमी को tax चूट दी इसका मतलब होता है कि दूसरे आदमी पे ज़्यादा tax डाला गया तो मौरिशस की कमणी को 30% tax चूट दी गई इसका मतलब कि किसी और पे 5 या 10 या 15% ज़्यादा tax डाला गया मान लो वो tax चूट नहीं दी होती तो हर एक पे tax rate होता वो 25% होता तो इस तरह से आपको 5% का benefit हो जाता अब दूसरा reason क्या है कि मौरिशस के साथ ये treaty क्यों कि मौरिशस की आबादी है 12 लाख मुश्किल से 13 लाख वहाँ पे खेती किस की होती है गन्या की होती है थोड़ी बहुत जड़ी बुटिया वगयरा उकता है बागी कुछ नहीं होता तो पूरा द्वीप कैसे चल रहा है कि पूरे द्वीप है वहाँ का करीब करीब एक एक आदमी या तो थोड़ी बहुत खेटी कर रहा है या तो वो किसी बृतन की कंपनी का एमप्लॉई है बृतन की नेवी वहां पे रहती यानि किसी भी दिन वहां के सरकार को उडा सकती है वो Britain की नेवी Morishis Root पे हमेशा रहती है और वहां के लोग सोतते हैं कि इस isolation का नाम तो आपने सुना ही होगा बहुत बाद उसने वहाँ पर मौरी छो टूरल के रखें हैं मौरिश हस्ट में बैंक के रखें कि एक राजा, बड़ा राजा जब छोटे राजे को हरा देता है, कमजोर राजा को हरा देता है, तो कमजोर राजा को tax देना पड़ता है. तो इस तशरों से यह जो पूरा रोश्चाइल और बेंकिंग माफिया इंटरनेशनल बेंकिंग माफिया वो भारत ऐसे कंट्री से tax वसूल कर रहा है पैसा वसूल कर रहा है उस पैसे पर भारत सरकार को कोई किसी प्रकार का capital gains tax है income tax वसूल ना नहीं है, वो कैसे benefit ले जा रहा है कि short term gain करने का सबसे आसान तरीका है कि जिसके पास government की insider information हो, government की थोड़ी बहुत inside information हो, उसमें inside information के तोवारा capital gains tax हो सकता है, कैसे कि एक सामानिय सिद्धानत share बजारका कि जब interest rate बढ़ते हैं, interest rate कम होते हैं तो दूसरे दिन share के दाम बढ़ते हैं, एक दो percent ही बढ़ते हैं, ज्यादा नहीं मानलो interest rate है, वो 9 percent का 10 percent हो गया, तो 2-3 दिन बाद सारे share market का दाम वो 1-2 percent कम हो जाएगा, 57 percent कम हो जाएगा, एक सामानिय सिद्धानत है, तो जिस आदमी को पता है कि reserve bank है, वो interest rate एक परसंट कम करने वाली है, कैसे पता, क्योंकि Rothschild की agent है, जो कि reserve bank के governor बनते हैं, तो Rothschild ने रखुराम कजनी को बोल दिया, कि बहुए interest rate है, तुझे एक परसंट घटाना है, दो दिन बाद, और उसे दो दिन पहले उसने धेर सारे share खरीद लिए, दो दिन बाद interest rate बढ़ा, sorry interest rate कम हुआ, उसकी वज़े से share market उपर गया, और उसने अपने सारे share बेज दिये, तो सीधा इस तरह से हजार, दो हजार करोड, पांसेजार करोड का, दो-तीन दिन के अंदर ही capital gains हो गया, और वो capital gains वो भारत में हुआ, अब वो भारत के बाहर ले जाना चाहता है, तो उसे कोई tax नहीं परना, बदले में भारत सरकार को डॉलर भी देना पड़ेगा, तो जितने डॉलर आये है, NRI के द्वारा या export के द्वारा, वो भी country से खाली करवाने हो, तो उसके लिए भी Mauritius route है, वो रोस्चैल वगरा को काम आ सकता है, फिर दूसरा यदि Mauritius route से जितना पैसा आया है, उसमें 90% विदेश्यों का है, भारत के लोगों का बहुत कम पैसा है, ये एक अफ़वा खड़ी की गई है, कि वो भारत के लोगों का पैसा है, ताकि हमको ऐसा लगे, कि भारतिये ही हमको लूट रहे है न, क्योंकि जा हमको, मानलो, पबलिक को पैसा बता जाए कि विदेशी पैसा कमाएंगे, और विदेशियों पर टैक्स भी नहीं डालना है, तो एक तरह का inferiority complex हड़ा हो जाएगा, एक तरह की जो ruling class है, उसकी इज़त मिट्टी में मिल जाएगी, आज है ruling class की इज़त क्या है, कि वो corrupt है, पर कम से कम एक आम आदमी ruling class को कैसे देखता है कि वो विदेशी का गुलाम तो नहीं है, लेकिन जिस दिन पता चला कि BJP, Congress, आम आदमी party, judiciary, सब विदेशों के गुलाम है, उनकी दया पे जीते हैं, उनकी दया से election जीते हैं, तो उनकी image खतम हो जाएगी, उनकी population को rule करने की, population को control करने की उनकी capacity है, वो क सबचाई भी छिपाना जरूरी है, और वो सबचाई छिपाने में, Mauritius Root के बारे में जूट बोला गया, कि Mauritius से जो पैसा आता है, वो भारतियों का ही पैसा है, वो विदेशों का पैसा नहीं है, अधिक तर में, Mauritius Root से जो पैसा आ रहा है, वो अधिक तर पैसा रोस्च करती है, या टैक्स बचाती है, जो भी आपको बोलना हो, वो कैसे संभव है, उसका में एक तरीका देता हूँ, पचास तरीके है, और ये तरीका काफी सिंप्लिफाइड है, मैंने बहुत सारे अकाउंटिंग डिटेल्स मैंने निकाल दिये है, ये बेजिक तरीका है, कि मान लोग से टैक्स नहीं भरना है, ये उसका टैक्स हुआ, 350 करोर टैक्स, सपोज इसको नहीं भरना है, तो एक तरीका क्या है, कि मार्केट में कोई चीज है, कोई mobile phone है, कुछ भी जो कि इंटरनेशनल मार्केट में हजार में भी करा है, और इंडिया के अंदर भी हजार में भी बिक राय है या इंटर नालिजस्ट प्लास कस्टम ड्यूटी में बिक राय है तो वह क्या करेगा उसकी मौरिशस में कोई कंपनी खोलेगा मौरिशस की कंपनी वो ही सामान हजार करोड में खरी देगी और उसकी इंडियन कंपनी को दो हजार करोड में बेचेगी और वो इंडियन कंपनी फिर मार्केट में एक हजार करोड में बेच देगी यानि जो कॉमोडिटी आइटम्स उसने खरी दी इंप इकनी प्रोफिट था एक अजार करोड का, वो एक अजार करोड के बिजनेस लॉस से पूरा जीरो हो गया, यानि उस पे टैक्स आएगा, जीरो. अब ये पैसा वो Mauritius की कमणी में ले गिया तो Mauritius की कमणी ने इंटरनेशनल मार्केट से 1000 करोड में सामान खरीदा था उसने इंडियन कमचनी को 2000 करोड में बेचा था तो इसको हुआ 1000 करोड का प्रोफिट लेकिन Mauritius में तो income tax एक परसंट, दो परसंट जितना ही है, तो थोड़ा बहुत दी होगा, और यदि वो profit उसको इंडिया लाना है, तो वो कैसे लाएगा, कि इंडिया में SEZ में एक कमपनी खोलेगा, वो कमपनी कुछ एक हजार करोड रुपे का एक्सपोर्ट करेगी मौरिशास को, यह मौरिशा सारी चीजों पर टैक्स नहीं लगता, कुछ-कुछ पर लगता है, आप वहां पर आया, वरना पहले SEZ में 100% इंकम टैक्स एक्जम्ट थी, अब वहां पर मिनिमूम अल्टरनेटिव टैक्स आया, पर तो भी SEZ में बहुत सारी ऐसी फैक्ट्रिया हैं, जिस पर कोई टैक्स नहीं लगता, तो इस तरह से उसका हजार करोर का प्रफिट था, वो उसने मौरिशस के जर्ये वापस भारत में लाके टैक्स एक्जम्ट कर लिया, अब इसमें कोई फॉरें एक्जेंज का फाइदा क्यों भारत को नहीं हुआ क्यों कि जितना फॉरें एक्जेंज उसने यह कर पर तो 300 billion dollar का debt है, 24 साल से यह बात कही जा रही है कि यह करेंगे उससे foreign exchange आएगा, यह करेंगे उससे foreign exchange आया, तो foreign exchange यह आ रहा है, आरह है, तो अभी तो हमारे पास foreign exchange का surplus होना चाहिए, foreign exchange का debt क्यों है 300 billion dollar का, तो जितने लाने के तरीके हैं उससे double तरीके foreign exchange देश में से व मौरिशास रूट क्या है कि मौरिशास रूट ट्रीटी जो है उसका आर्टिकल 13 क्लोस 124 ट्रीटी के नीचे आर्टिकल 29 के नीचे आप पढ़ना क्लारिफिकेशन, क्लारिफिकेशन नमबर 0.3 और वो URL आपको मुझे आगा tinyurl.com rtrgrp01 अब उपाई पे आते हैं तो कॉंग्रेस है वो मौरिशास रूट की समर्थक है उसने तो शुरू किया मनमोन सिंग ने शुरू किया और आज भी सारे नेता उसके समर्थक है BJP के वाजपाई ने और यश्वन सिना ने मौरिशास रूट का 1992 से 1996 तक इन्होंने विरोध किया था यश्वन सिना स्वदेशी जागरण मंच के संस्थापक वरिष्ट नेता थे RSS के जो बड़े नेता थे सरसंग्चा वो भी मौरिशास रूट के बहुत बड़े विरोधी थे उसके बाद 1996 में वाजपाई की सरकार बनाई फिर उन्होंने पोखराण वो टू किया सरकार गिर गई इसलिए 1998 में जब इलक्षन हुआ तबी भी वो मौरिशास रूट के विरोधी थे तो लोगों ने पूछा कि आपने दो साल में मौरिशास रूट बंद क्यों नहीं किया तो पचास तरह के बहानों के साथ साथ बोला कि हमको टाइम नहीं मिला 1998 में दूबारा सरकार बनी तो सरकार के बनते कुछ तीन-चार हफ्तों में वाजपाई और ये सरसंग चालक और ये यश्वन सीना सब मौरिशास रूट के सबसे बड़े समर्थक हो गए उन्हें नहीं कहा कि नहीं मौरिशेस रूट चालू होना चाहिए अस्टम पस्टम इससे देश को बहुत फाइदा हो रहा है जबकि देश को घाटा ही हो रहा था तो बीजेपी के नेताओं का हमेशा ये रहा है ये जो एफडियाई आज हुआ 100% डिफेंस वो मेरे लिए क्यों खास नहीं बात नहीं थी क्योंकि जिन लोगों को वाजपाई की सरकार से थोड़ा बहुत परीचाई है या जिनोंने स्टेट लेवल पे बीजेपी सरकारों का अध्याइन किया हुनों वो देखेंगे कि कॉंग्रेस की गलत नीतियों को जी भरके गालियां देना और लोगों को उकसाना वो कभी solution नह नेता है वो कभी solution नहीं बताएंगे वो लोगों को उकसाते हैं उनका खुन गरम करेंगे और वो खुन गरम करके उसको वोट में convert कर देंगे और वोट में convert करने के बाद MP MLA मिनिस्टर बन गे उसके बाद जो कॉंग्रेस ने किया वो डबल फोर्स से करेंगे उसमें हमेशा यह रहा यह जो कॉंग्रेस ने 26% FDI कर दी यहां आने के साथ दूसरे दिन उसने 100% FDI कर दी इसी तरह से 6 साल तक यश्वन सिना ने मौरिशयस रूट का विरोध किया वो जैसे ही फाइनांस मिनिस्टर बने 1998 में उन्होंने मौरिशयस रूट का समर्थन करना शूरू किया त मौरिशयस रूट चाल हुए मौरिशयस रूट के बारे में के खिलाफ सबसे ज़्यादा किसी ने काम किया हो तो वो है स्वर्गिय राजिव दिक्षित जी उन्होंने हाई कोर्ट में केस फाइल किया था केस जीद भी किया थे लेकिन सुप्रीम में केस हार गे आजादी बारे स्वाबी में ट्रस्ट के कारिया करता हूंने मौरिशयस रूट के विरूद में बोला अब बारे स्वाबी में ट्रस्ट के सारे कारिया करता हूं मौरिशयस रूट के समर्थ हो कोई कि वो उट पटंग बाहने देंगे मौरिशयस रूट का समर्थन करने में ऐसे ऐसे कि अब तो मुझे उनके बाहनें समझ में नहीं आते थे पहले मुझे उनके बाहनें समझ में आते थे कि वह違las कौंग्रेस सर्कार मेरी बात नहीं मनने वाली इसलिए हम इस मांग को करें मैंने उनसे बात की अभी कुछ दिन पहले 12 स्वावी में इंटरस के कारिय करता हूँ कि अखबार में एडवटाइज को नहीं देते मौरिशस रूट खतम करने के लिए इसके लिए आपको कौन सी स्वामी रामदेज जी की पर्मिशन के जरूएते आप यहाँ पे 10-15 मेंबर हो 500-500-5001 इकठा करके अखबार के फ्रंट पेज पे छोटा सा अडवटाइज दे दो कि हम सरकार से रिक्वेस्ट करते कि मौरिशस रूट खतम करना चाहिए वगरा तो पहले उनका बाहना था कि सरकार सुनने नहीं वाली तो चलो वो बाहना मान लिया पहले अब क्या बाहना है उनके पास तो अब वो कुछ ऐसे उट-पटंग बाहने देते वो आप ही उनसे पूछ लो क्यों कि मेरी समझ में बाहर है यानि अब तो इतने मुझे complicated लगते हैं वो बाहने के मुझे याद भी नहीं रहते है तो भारत्स्वावीमान ट्रस्ट है के कारिय करता भी अब मौरिशास रूट के समर्थक होगे आँम-ादमी पार्टी के जो नेता है अरविन केजरिवाल और उसके कारिय करता सब वो भी सब मौरिशास रूट का समर्थन करते है तो फिलाल मौरिशस रूट के खिलाफ कोई काम कर रहा हो तो सिर्फ वो right to recall ग्रूप है मतलब मैं और मेरे थोड़े बहुत कारे गरता है और दूसरा कुछ लोगों पैसे भी दे रहे हैं और इनका मज़ा उड़ाओ तो बहुत सारे poster आज मैंने facebook पे देखे कि वो मतलब उन्होंने right to recall group का हर तरह से मजा कुड़ाना शुरू कर दिया वो तो ठीक है वो maurishas route के समर्थक है इसलिए मजा कुड़ा रहे और फिर उनको हमारे मजा कुड़ाने के पैसे भी मिलते है तो उपाई क्या है तो उपाई के लिए मैं आपको request करूँगा tinyurl.com slash rtrgrp02 ये type कीजे tinyurl.com rtrgrp02 उसमें एक चार लाइन का clause है तो वो gazette में चप जाए any problem solve. चार लाइन क्या कहती है कि भारत में जितनी भी कंपनिया है वो maurishas की हो या भारत की हो या Singapore की हो या किसी भी देश की हो वो SCZ के हो या SCZ के बाहर हो उसके उपर समान tax लगेगा और income tax act का यदि कोई clause कहता है या कोई और treaty कहती है कोई और act कहता है कि उन पर कम tax लगेगा तो वो clause आज के बाद रद माना हो जाएगा यानि कानून में कहीं एक बार चप गया कि यह यह है और इसके खिलाफ जो है वो रद है यानि वो automatically रद हो गया यह चार लाइन लिखने से तो यह चार लाइन लिखने से मौरिशस रूट खतम कर सकते हैं और S.E.Z. भी खतम करना है मतलब S.E.Z. खतम नहीं करना है नहीं S.E.Z. को जो tax benefit मिल रहा है वो खतम करना है S.E.Z. में जो कंपनिया चल रही है उसको मैं यह नहीं कर रहा कि वो कंपनियों को सारा बंद करना है S.E.Z. की कंपनियों को जो tax benefit मिल रहा है वो सब को खतम करना है अब अभी कुछ दिन पहले पेड़ी नियूज ने यह कहा कि मौरिशस रूट के समझ में एक बहुत बड़ी प्रगती हुई वो क्या प्रगती हुई कि अब मौरिशस की सरकार है वो tax information इंडिया को automatically देगी तो मुझे लोगों को समझाना पड़ा कि इसमें फाइदा मौरिशस की सरकार का है भारत की सरकार का कुछ नहीं है मौरिशस की सरकार का फाइदा कैसे है कि मान लो कोई भारत की कंपनी ने एक हजार करोड रुपिया कमाया तो उसके पास दो चोईस है या तो वो भारत में 350 करोड टैक्स भरे या तो वो मौरिशस में 30 करोड टैक्स भरे मौरिशस और इंडिया तो जाहिर है वो मौरिशस में 30 करोड टैक्स भरेगी तो वो कंपनिया क्या करती थी कुछ-कुछ कि वो इंडिया में टेक्स रिटन फाइल करेंगे तब लिखेंगे कि 1000 करोड का प्रॉफिट मौरिशस में 30 करोड टेक्स भरा यानि ऐस पर मौरिशस DTAT Treaty Article 13 Clause 4 हमें टेक्स जीरो भरना है ये रिटन फाइल कर देती ती और फिर मौरिशस में 30 करोड भरती नहीं थी अब जब मौरिशस की सरकार Tax Information Government of India को देगी तो जब पता चलेगा कि 30 करोड नहीं भरे तो Government of India नोटीस निकालेगी इसका मतलब कि अब उन्हें मौरिशस में 30 करोड भरना पड़ेगा तो फाइदा मौरिशस की सरकार को और मौरिशस की सरकार को जो पैसा जाता है वो सिधा रोस्चार्ड के खाते में कैसे जाता है कि मौरिशस की पूरी सरकार है पूरा देश है वो रोस्चार्ड चलाता है वहाँ पर और कुछ होता ही नहीं एक चीनी उकती है चीने के सिवा महां कुछ ही नहीं वहाँ पर चीने के सिवा जितना भी कारोबार होता है, धन्दा है, पालिटिक्स है वो सब वहाँ पर बेड़ं की कंपनियां चलाते हैं तो अटोमेटीकल तो इससे होगा क्या कि यह जो टैक्स है वो पहले सरकार के खाते में जाएगा वहाँसे फिर ब्रिटन के कंपनियों के पास चला जाएगा तो इस तरह से मौरिशास मैं समराइज करूंगा कि मौरिशास रूट से भारत को बहुत नुकसान जा रहा है चार लाइन यदि हम छाप दे गैजरेट में तो मौरिशास रूट खतम हो सकता है SCZ के को जो नेफेरियस जो गलत उसको टैक्स बेनिफिट मिल रहे है वो भी खतम हो सकते है यह बहुत आसान काम है वास्तविकता यह है कि यह सरकार को नई सरकार जो है मोदी की सरकार को उसे करना नहीं है वरना उसने मौरिश असरूट खतम करना होता, तो जिस दिन वो PM डेजिगनेट बने या तो जिस दिन उन्हें शपत लिया उसके दूसरे तीसरे दिन खतम कर सकते थे, लेकिन 100% FDI के लिए टाइम है उनके पास, लेकिन मौरिश असरूट खतम करने के लिए टाइम नहीं है, औ आई कोट ने जज्जमेंट दिया था कि मौरिशेस की कंपनियों पे भी टैक्स डालना चाहिए तो यश्वन सीना ने सुप्रिम कोट में on behalf of government of India केस फाइल करवाया कि आई कोट के जज्जमेंट को कैंसल करो तो यह मौरिशेस रूट को कैंसल नहीं कर रहा है तो हम कैसे कैंसल कर सकते हैं कि जिन लोगों को मौरिशेस रूट को कैंसल करना है वो अपने MP को SMS से यह order बेजे क्या है order tinyurl.com slash rtrgrp02 आप अपने MP को यह SMS से order बेजो और यदि 40-50 करोड लोग इस तरह से SMS से order बेजते हैं तो मौरिशेस रूट है वो cancel हो जाएगा धन्यवाद